आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं आपके कंप्यूटर की कुछ ऐसी बातें जो शायद आपको भी पता नहीं होगी। जी हाँ दोस्तों, अगर आप एक स्टूडेंट हो, टीचर हो या कंप्यूटर ऑपरेटर हो तो आपको कंप्यूटर की ये सेटिंग्स जरूर पता होनी चाहिए। तो चलिए, मैं सतीश आप सबका स्वागत करता हूँ, शुरू करते हैं फटाफट। तो दोस्तों यहाँ पे आ चुका हूँ मैं डेस्कटॉप के ऊपर आपको Windows Tools के बारे में, विंडोज की कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग्स के बारे में बताने के लिए। तो सबसे पहले विंडोज टूल एक्सेस कैसे करेंगे, मैं कीबोर्ड के ऊपर विंडोज की दबाऊंगा। विंडोज टूल एक्सेस करने के लिए विंडोज की दबा दीजिएगा। फिर यहाँ पे विंडोज जैसे आप टाइप कर ले तो यहाँ पे ऊपर आप देख पाएंगे Windows Tools करके आ रहा है। अब मेरा विंडोज इलेवन है तो उस केस में इस तरह से आपको मिल जाएगा विंडोज इलेवन, जिनका जिनका इस तरह से टूल्स मिल जाएंगे। विंडोज टेन में कुछ अलग तरीके से, लेकिन ये टूल्स आपको इस्तेमाल करने आने चाहिए। इसमें से कुछ टूल्स बहुत काम के, कुछ टूल्स तो ऐसे ही दिए हैं, लेकिन सभी टूल्स की जानकारी अगर आपको है तो कौन सा टूल्स कब काम में आएगा डेफिनेटली आप तभी उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, राइट। तो चलिए, सबसे पहला टूल यहाँ पे कैरेक्टर मैप दिखाई दे रहा है। Character map, let me zoom it and show you. Character map वैसे भी ज़्यादा हमें ज़रूरी नहीं रहता है, लेकिन वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट के अंदर ये अवेलेबल रहता है। तो मैं कैरेक्टर मैप अगर ओपन करता हूँ तो यहाँ पे जितने भी फॉन्ट्स हमारे कंप्यूटर में इंस्टॉल है, जैसे मेरे केस में अभी यहाँ पे मैंने वेबडिंग सेलेक्ट करके रखा है, यहाँ पे जाकर आप अलग अलग फॉन्ट सेलेक्ट कर सकते हैं। वेबडिंग्स ले लो, विंगडिंग्स ले लो, और इसमें जो सिम्बॉल्स अवेलेबल है वो सारे के सारे सिम्बॉल्स यहाँ पे दिखाई देते हैं। And you literally just select that symbol. ये दिखाई दे रहा है, ये मुझे सिंबल चाहिए तो इसे सिलेक्ट कर लो। जैसे यहाँ पे आ जाएगा, कॉपी कर लो and you can use anywhere. लेकिन जहाँ पे भी आप इसे यूज कर रहे हो, लाइक आप नोटपैड में इसे यूज करोगे, पेस्ट करोगे जाकर, राइट, आपने यहाँ से इसे कॉपी कर लिया, चलो ठीक है, मैंने कॉपी किया, नोटपैड में पेस्ट किया, नहीं आएगा, ब्रैकेट आ रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जाकर इसका फॉन्ट भी आपको एडिट करना पड़ेगा। Here I am going to edit the font, edit font, और ये जो फॉन्ट है बेसिकली वो आपको रखना पड़ेगा यहाँ पे। इसका फॉन्ट विंगडिंग्स है तो मैं इसे विंगडिंग्स रखता हूँ। Now Wingdings font में यहाँ पे आपको ये दिखाई दे रहा है, राइट। इस सिंबल की साइज आप यहाँ पे बढ़ा दो। इसकी साइज बढ़ाने के लिए कीबोर्ड पे कंट्रोल और स्क्रॉल बार आगे की तरफ घुमाओ, ये साइज बढ़ जाएगा। तो ऐसा नोटपैड, वर्ड, एक्सेल में भी आप ये सिंबल्स ले सकते हैं। कैरेक्टर मैप यहाँ पे आपको पहला ऑप्शन दिखाई दे रहा है, जो कि ज़्यादा यूजफुल नहीं है, लेकिन नॉलेज के लिए यहाँ पे याद रखो। उसके बाद आता है कमांड प्रॉम्प्ट। कमांड प्रॉम्प्ट वैसे भी आप रन से स्टार्ट कर सकते हैं दोस्तों, लेकिन ये कमांड प्रॉम्प्ट यहाँ से भी स्टार्ट होता है, राइट। रन से स्टार्ट करने के लिए स्टार्ट रन मतलब विंडो बटन और आर बटन दबा दीजिए। फिर यहाँ पे आप सी एम डी लिखोगे, ये देखिए यहाँ पे आप सी एम डी लिखोगे इस नोटपैड की जगह, यहाँ पे मैं सी एम डी लिखूंगा और एंटर करूंगा तो चालू हो जाएगा। वैसे ही कमांड प्रॉम्प्ट यहाँ पे चालू हो गया। अब कमांड प्रॉम्प्ट के ऊपर यूजफुल कमांड कौन से होते हैं बेसिकली उसके ऊपर मैंने अलग सा वीडियो बनाया है, वो जाकर देख लेना। ऊपर आपको आई बटन में लिंक मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दूंगा, क्योंकि इसमें जितने भी टूल्स मैं बता रहा हूँ इससे इसमें से बहुत सारे टूल्स के ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो क्रिएट किया है। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि डिस्क्रिप्शन में हम आपको सभी की लिंक दे देंगे, या ऊपर आई बटन पे तो सभी की लिंक नहीं डाली जा सकती, इसलिए डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगी। इस वीडियो में जितने भी टूल्स है उसको सेपरेट वीडियो में जो एक्सप्लेन किया उसका वीडियो आपको मिल जाएगा। तो कमांड प्रॉम्प्ट आपको आना चाहिए थोड़ा सा टेक्निकल होने के लिए भैया। तो यहाँ पे क्या होता है, जैसे कि मुझे मेरा कंप्यूटर बंद करना है आधे घंटे के बाद, तो मैं आधा घंटा यहाँ पे कंप्यूटर पे बैठे रहूँगा फिर शट डाउन करूँगा, नहीं। मुझे लगता है कि यार आधा घंटे के बाद जो है ना एक लेक्चर रिकॉर्ड के लिए मैंने रखा है वो रिकॉर्ड हो जाएगा, बाद में कंप्यूटर ऑटोमेटिक शट डाउन होना चाहिए, या फिर डाउनलोड के लिए रखा है वो डाउनलोड हो जाएगा। सो आधा घंटा एक घंटा जो भी आपको देना है। तो shut down space minus S, उसके बाद space minus T, simple command आप दे सकते हैं कमांड प्रॉम्प्ट से, shut down space minus S, shut down space minus S के बाद स्पेस माइनस टी स्पेस, उसके बाद आधे घंटे के बाद चाहिए तो आधे घंटे का टाइमिंग लगाओ, दस मिनट के बाद चाहिए तो दस मिनट का। अब ये छह सौ क्या है, what is this, seconds, right, S stands for seconds. तो यहाँ पे छह सौ सेकेंड्स में मैंने लिखा, यानी कि दस मिनट। मैं जैसे एंटर करूंगा यहाँ पे टाइम लिख के आएगा कि भाई ये कंप्यूटर दस मिनट के बाद बंद होने वाला है। यहाँ पे आप देख सकते हैं लिख के आ रहा है ना, और मैं इसे क्लोज करूंगा। लेकिन यार मुझे याद आया कि यार नहीं दस मिनट नहीं, मुझे बीस मिनट चाहिए था, तीस मिनट चाहिए था, तो आप टाइमिंग चेंज कर सकते हैं। लेकिन ये कमांड चाहिए नहीं है तो आप इसे कैंसिल भी कर सकते हो। तो आपको सिंपल लिख देना है shut down space minus A, okay. तो एंटर कीजिए, यहाँ पे ये लॉग ऑफ कैंसिल हो जाएगा shut down space minus A से। अब यहाँ पे लॉग ऑफ कैंसिल होने का मैसेज नहीं आ रहा है, लेकिन मैं आपको उसका स्क्रीनशॉट दिखा देता हूँ। Shut down space minus A से आ जाएगा क्योंकि स्क्रीन रिकॉर्डिंग चालू है इसलिए। सो बेसिकली मुझे कहना क्या है कि ये जो कमांड मैंने आपको दिया ये थोड़ा सा टेक्निकल और ऐसी ढेर सारी कमांड कमांड प्रॉम्प्ट से दी जाती है, उसका वीडियो मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, इसके ऊपर ऑलरेडी complete technology चैनल पर वीडियो डाला गया है, तो जाकर चेकआउट कीजिए। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन मिल रहा है component services. What is this? Component services पे डबल क्लिक करता हूँ। Let's have look this. यहाँ पे देखिए, मैं इसे मैक्सिमाइज भी कर देता हूँ। इस सर्विसेज के अंदर अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे अपनी कंप्यूटर से कंपोनेंट जो है वो अवेलेबल, उसकी सर्विसेज मिल जाती है। जैसे मैं आपको इवेंट व्यूअर में दिखा देता हूँ। इवेंट व्यूअर में यहाँ पे विंडोज लॉग आपको दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पे आपका एप्लीकेशन सिक्योरिटी सेटअप और सिस्टम लॉग है। तो सिस्टम कब ऑन हुआ था, क्या हुआ था, उसके साथ सारी डिटेल्स यहाँ पे आ जाएगी, राइट। कब एरर आया था, कब क्या किया था, सब आपने ये सिस्टम्स की डिटेल्स यहाँ पे आ जाती है। और ऐसे अलग अलग एप्लीकेशंस के लॉगिंग डिटेल्स वगैरह सब कुछ यहाँ पे स्टोर रहती है, इवन सर्विसेज वगैरह भी रहता है। सो कंपोनेंट मतलब क्या होता है बेसिकली, यहाँ पे सर्विसेज है, कंपोनेंट सर्विसेज मतलब जो एप्लीकेशन या विंडोज से रिलेटेड सर्विसेज है उसका इंफॉर्मेशन, स्टार्ट टाइमिंग वगैरह, यहाँ पे डेट एंड टाइम वगैरह, सोर्स वगैरह सब कुछ यहाँ पे डिफाइन होता है। So I am going to close it right now. मैंने बस इंफॉर्मेशन इसकी दी है, उसमें हमें कुछ करना नहीं ज़्यादा। बट यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन है कंप्यूटर मैनेजमेंट। ये देखिए कंप्यूटर मैनेजमेंट, ये कमाल की चीज़ है, कमाल कमाल बोलना था, कमाल हो गया, ओके, कमाल की चीज़ है। तो बेसिकली यहाँ पे आप देख सकते हैं कंप्यूटर मैनेजमेंट में क्या कर सकते हैं। Let me make it zoom, double click करता हूँ मैं यहाँ पे टाइटल बार पे इसे जूम करने के लिए। इसमें क्या है बेसिकली एक सर्विस आपको दिखा देता हूँ, डिस्क मैनेजमेंट सर्विस। वैसे भी आपको यहाँ पे बहुत सारी सर्विस मिल रही है, डिवाइस मैनेजर एंड ऑल। मैं डिस्क मैनेजमेंट दिखा देता हूँ। डिस्क मैनेजमेंट में क्या होता है कि यहाँ पे आपके कंप्यूटर में जितने भी hard drive, storage drive basically hard drive रहेगा, एस एस डी रहेगा। तो मेरे केस में यहाँ पे देखिए ये आपको दिखाई दे रहा है nine thirty one G B, ये हार्ड ड्राइव कनेक्टेड है बेसिकली। और ये जो दिखाई दे रहा है to thirty eight G B, ये है एस एस डी कनेक्टेड। तो ये एस एस डी है और ये हार्ड ड्राइव, दो ड्राइव है मेरे पास, राइट। तो स्टोरेज के लिए मैंने हार्ड ड्राइव लगा के रखा है, मतलब रिकमेंडेड होता है। जैसे कि अगर आपके पास सिस्टम है या लैपटॉप है, जो भी, मैं हमेशा रिकमेंड करता हूँ। देखिए अगर आप हार्ड डिस्क लेने जाओगे वन टी बी की मार्केट में तो वो अफोर्डेबल रहता है as compare to S S D. S S D one T B की कॉस्टली जाती है, तो मैं हमेशा रिकमेंड करता हूँ कि भाई एस एस डी ले लो जिसमें आपका विंडोज इंस्टॉल होना चाहिए, राइट। तो मेरे केस में यहाँ पे सी ड्राइव दिखाई दे रहा है, एस एस डी में इंस्टॉल है, जिससे मेरा क्या होगा, बूट फास्ट होता है। विंडोज आपका एस एस डी में है स्टोरेज ड्राइव, एस एस डी और एच डी डी क्या होता है नहीं पता है तो उसका भी वीडियो बना है, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा। बट एस एस डी ऐसा एक स्टोरेज ड्राइव है जो कि एक मेमोरी कार्ड की तरह होता है जहाँ पे स्टोरेज फास्ट होता है, और हार्ड ड्राइव एक ऐसा स्टोरेज ड्राइव होता है जहाँ पे स्टोरेज तो होता है लेकिन मैकेनिकल फॉर्म में स्टोरेज होता है, मतलब वहाँ पे प्लेटर्स वगैरह रहता है, वो अब उसमें डिटेल में नहीं जाऊंगा। बेसिकली कंप्यूटर हार्ड डिस्क और इसका भी एक्सप्लेनेशन मैंने दिया है, एक वीडियो मैंने बनाया है इसके ऊपर भी कि भाई किस तरह से हार्ड डिस्क परफॉर्मेंस होता है, क्या होता है, सारी चीज़ें डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। फिलहाल तो यहाँ पे आपको मैं समझाऊँ कि भाई यहाँ पे जो ड्राइव्स है ना उन्हें आप मैनेज कर सकते हैं। जैसे मैं इस ड्राइव को यहाँ से हाइड भी कर सकता हूँ, यहाँ से इसका पार्टीशन चेंज भी कर सकता हूँ, बहुत कुछ कर सकता हूँ, मैं मल्टीपल पार्टीशंस तैयार कर सकता हूँ। और यहाँ पे इस पर्टिकुलर ड्राइव के अंदर जो चीज़ें, मतलब जैसे फ्री स्पेस अवेलेबल, और एक नया ड्राइव तैयार कर सकता हूँ। राइट क्लिक करके सारी सेटिंग्स यहाँ पे मिल जाती है। तो बेसिकली इसे कंप्यूटर मैनेजमेंट सेटिंग कहा जाता है। तो यहाँ पे आप अपने हार्ड डिस्क के मल्टीपल पार्टीशन करके यहाँ पे अलग अलग ड्राइव भी तैयार कर सकते हो, उन्हें हाइड भी रख सकते हो, और उसका भी वीडियो मैंने बना दिया है कि भाई हार्ड ड्राइव हाइड कैसे कर सकते हैं, राइट। बेसिकली आपको करना है कोई ड्राइव हार्ड डिस्क में से हाइड, तो आप हाइड कर सकते हैं। कंप्यूटर मैनेजमेंट यहाँ पे मैंने आपको बता दिया। नेक्स्ट कंट्रोल पैनल, जो कि बहुत काम की चीज़ है। कंट्रोल करना आना चाहिए आपके सिस्टम पे, जिसको कंट्रोल करना आता है वो बेसिकली अपने सिस्टम को जान लेता है कि भाई क्या प्रॉब्लम है इसमें। तो यहाँ पे कंट्रोल पैनल में क्या है, बेसिकली कंट्रोल पैनल में सिस्टम एंड सिक्योरिटी है, यूजर अकाउंट आप बना सकते हैं, नेटवर्क एंड इंटरनेट है, हार्डवेयर एंड साउंड सेटिंग्स है। चलिए एक एग्जांपल के लिए मैं यूजर अकाउंट में क्या होता है दिखा देता हूँ। यूजर अकाउंट में जाइए, यूजर अकाउंट में यहाँ पे आप मल्टीपल अकाउंट तैयार कर सकते हैं। जैसे ये मेरा एडमिनिस्ट्रेटर अकाउंट है, मैं यहाँ पे जाकर मैनेज अनदर अकाउंट में जाकर और भी अकाउंट तैयार कर सकता हूँ। जैसे मैंने एक और मेरे बेटे के लिए अकाउंट तैयार करके रखा है। आप अपने जितने भी घर में है, लाइक आपके सदस्य घर में चार है तो चार लोगों के लिए अलग अलग अकाउंट तैयार करके रखो। इसका बेनिफिट क्या होता है, आप एडमिनिस्ट्रेटर रहोगे और आप अलग अलग अकाउंट जब लोकल अकाउंट बना दोगे तो आप जब भी उनको एक्सेस करना है तो उनका अकाउंट दे दोगे, ताकि आपकी डेस्कटॉप की फाइल, आपकी इंपॉर्टेंट फाइल वहाँ पे एक्सेस नहीं होती है। तो यूजर अकाउंट में जाकर मल्टीपल अकाउंट रिकमेंडेशन है, अलग अलग अकाउंट को अलग अलग पासवर्ड देके आप सेट करके रख सकते हैं, अपना पासवर्ड देने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। सो बेसिकली अगर आप ऑफिशियल काम कर रहे हो और आपकी फाइल्स डिलीट होने के चांसेस है, कुछ है जैसे सॉफ्टवेयर अनइंस्टॉल होने के चांसेस है, तो वो जो लोकल अकाउंट है वो सारी चीज़ें नहीं कर पाता है अगर आपने उसे वैसे राइट दिए है तो। सो, यहाँ पे यूज़र अकाउंट है, बेसिकली यूज़र अकाउंट यहाँ पे पता चल जाता है क्लिक करने के बाद। उसके बाद अपीयरेंस एंड पर्सनलाइजेशन है, मतलब डेस्कटॉप का बैकग्राउंड कैसे सेट करना है वगैरह वगैरह। क्लॉक एंड रीजन है, ये क्लॉक एंड रीजन में एक ऑप्शन मैं आपको बताना देना चाहूँगा। लास्ट वीक में एक स्टूडेंट की क्वेरी थी, बेसिकली यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा क्या होता है कि एक्सेल में जब हम फॉर्मूला देते हैं तो वहाँ पे वो कोमा टाइप करने के बाद फॉर्मूला नहीं लग रहा था। बेसिकली कैसे मैं आपको बताता हूँ, उसका रीज़न ये है, ये रीजन में जाओ, रीजन में जाने के बाद यहाँ पे अगर आप नीचे आओगे एडिशनल सेटिंग्स में, तो यहाँ पे एक लिस्ट सेपरेटर करके ऑप्शन रहता है रीजन में, ये बहुत सारे लोगों को नहीं पता है। वहाँ पे डॉट रखा रहता है, यहाँ पे मतलब ये कॉमा हटा के यहाँ पे किसी ने लिस्ट सेपरेटर की जगह डॉट रख दिया है, राइट, और इसे ऑन कर दिया, फिर कुछ हो गया, मतलब सेटिंग में जाकर इसे डॉट कर दिया है। तो ये डॉट कर दिया ना, गलती से अप्लाई कर दिया, तो वहाँ पे फॉर्मूला लगेगा ही नहीं, एक्सेल में फॉर्मूला ही नहीं लगेगा, कोई भी फॉर्मूला नहीं लगेगा, याद रखिए। तो इसलिए यहाँ पे कोमा करो, अप्लाई करो, एक छोटी सी सेटिंग है, ये याद रखना बहुत ज़रूरी रीजन में जाकर। तो ये रीजन में है, और बाकी तो डेट एंड टाइम वगैरह चेंज करना है आपको, यहाँ पे चेंज डेट एंड टाइम कर सकते हैं आप। डेट चेंज करना है, आपका सिस्टम का जो डेट एंड टाइम आता है ना राइट साइड कॉर्नर में बॉटम में, वो चेंज हो जाएगा। तो बेसिकली उसका अपीयरेंस चेंज करना है तो यहाँ से कर सकते हैं, बस आपको नॉलेज दे रहा हूँ, आप जाके खुद चेक कर लो। देखिए कोई भी सेटिंग चेंज करते हो तो कोई ज़्यादा ये कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होता है, तो बिंदास कीजिए, खुद से ट्राई कीजिए इन चीज़ों को, राइट। उसके बाद हार्डवेयर एंड साउंड सेटिंग्स भी अवेलेबल है। जैसे यहाँ पे मैंने माइक कनेक्ट किया है तो माइक मुझे चेक करना है, तो मैं यहाँ पे जाऊँगा साउंड्स में, और साउंड में जाकर यहाँ पे आप देखोगे नीचे स्क्रॉल कीजिए, यहाँ पे मेरा माइक कनेक्टेड दिखाई देगा आपको, हाँ यही है, ये रहा, राइट। तो यहाँ पे मैं इसके ऊपर डबल क्लिक करूँगा, फिर इसके लेवल्स में देखूंगा, ये लेवल्स हमेशा मुझे क्या रखनी है, माइक की लेवल्स हंड्रेड रखनी, ताकि मैं जो बोल रहा हूँ वो आवाज़ यहाँ पे प्रॉपरली हो जाए। तो यहाँ पे दिखाई दे रहा है माइक का नाम भी आ रहा है। तो ये चीज़ें जो होती है ना, ये बेसिकली आपको नॉलेज होना चाहिए, राइट। उसके बाद डिवाइस एंड प्रिंटर्स जो आपके कनेक्टेड है उससे रिलेटेड यहाँ पे सेटिंग्स आ जाएगी, भाई ब्लूटूथ कौन सा कनेक्टेड है वगैरह वगैरह, तो वो सेटिंग्स यहाँ से आप ओपन कर सकते हैं। कंट्रोल पैनल के अंदर यहाँ पे आगे दिखाई दे रहा है आपको प्रोग्राम्स ऑप्शन है, जहाँ पे आप जाकर प्रोग्राम्स को अनइंस्टॉल भी कर सकते हैं। आपको कोई सॉफ्टवेयर नहीं चाहिए तो बेसिकली उस सॉफ्टवेयर को सिलेक्ट कीजिए, अनइंस्टॉल बटन पे क्लिक कीजिए, यहाँ पे वो अनइंस्टॉल हो जाएगा, बट ज़रूरी नहीं है तो आप उसे अनइंस्टॉल कर सकते हैं। सो uh, कोई प्रोग्राम अनइंस्टॉल करना है तो कीजिए। बेसिकली uh, ऐसे बहुत सारी बार होता है कि हम बहुत सारे प्रोग्राम या सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करके रख देते हैं और वो हमारे सिस्टम में पड़े पड़े हमारी मेमोरी को यूटिलाइज करते रहते हैं। तो सिस्टम का परफॉर्मेंस अगर बढ़ाना है तो मैं हमेशा रिकमेंड करता हूँ कि भाई अनवांटेड सॉफ्टवेयर को अनइंस्टॉल कर दीजिए। तो ये कंट्रोल पैनल दिया है, आप कर दीजिए, ओके। उसके बाद डीफ्रैगमेंट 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 ये ये सही प्रोनाउंसिएशन रहेगा, डीफ्रैगमेंट एंड ऑप्टिमाइज ड्राइव्स। तो मैं इसके ऊपर डबल क्लिक करूंगा। यहाँ पे देखिए बेसिकली अभी मेरे केस में तो मेरा जो डी ड्राइव वगैरह है उनको कोई फ्रैगमेंटेशन यहाँ पे है ही नहीं, मतलब zero percentage fragmented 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 है, इसे डीफ्रैगमेंट करने की जरूरत नहीं है। अब ये डीफ्रैगमेंट होता क्या है बेसिकली, मैं सिंपल एग्जाम्पल से अगर आपको समझाऊँ, एग्जाम्पल ले लो। जैसे आपका कॉलेज का पहला दिन, स्कूल का पहला दिन है, आप अपने कपबोर्ड में क्या करते हो, किताबों को प्रॉपरली अरेंज कर देते हो, लेकिन जैसे ही एक महीने के बाद देखोगे तो वो इधर उधर बिखरे नजर आते हैं, क्योंकि आप उसे यूज़ करते हो डेली, आप स्कूल जाते हो तो उन्हें निकालते हो रखते हो, मतलब आप पहले जाते होंगे तो, राइट। तो यहाँ पे क्या होता है, फाइल्स इधर उधर फैल ही जाती है, मतलब किताबें इधर उधर फैलते हैं। वैसे ही कंप्यूटर के साथ होता है, जब नया लाते हैं तो ये प्रॉपर रहता है।
लेकिन यहाँ पे क्या होता है, जब आप उसे यूटिलाइज करते हो, अलग अलग सॉफ्टवेयर ओपन करते हो, उनकी कैसे फाइल्स बनती है, बहुत सारी चीज़ें होती है, तो वो सब फ्रैगमेंट हो जाती है इधर उधर, तो उन्हें डीफ्रैगमेंट करना ज़रूरी होता है। और ये यूटिलिटी होती है विंडोज़ की जो हमें टाइम टू टाइम रन करनी होती है। तो उसको मैंने यहाँ पे स्केड्यूल करके रखा है। ये देखिए स्केड्यूल ऑप्टिमाइज, यहाँ पे चेंज सेटिंग में मैं जाता हूँ और मैंने इसे रखा है वीकली। आप इसे वीकली रख सकते हैं, आप यहाँ पे ऑप्शन देखिए मंथली भी रख सकते हैं। तो मैंने वीकली रखा है और यहाँ पे आप उसका भाई कैसे प्रायोरिटी भी सेट कर सकते हैं, टास्क कैसे रन होना चाहिए, राइट। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सारे के सारे फ्रैगमेंटेड फाइल्स वो रीअरेंज करके रखता है। मैं एनालाइज भी कर सकता हूँ कि भाई इसको फ्रैगमेंटेड है फाइल तो इसको डिफ्रैगमेंट करने की ज़रूरत है या नहीं है। तो यहाँ पे वैसे भी दिखाई दे रहा है जीरो फ्रैगमेंटेड फाइल, मतलब कोई इधर उधर फैली हुई फाइल नहीं है। और मेरा ऑन है ये वीकली, तो इसलिए फ्रैगमेंटेड फाइल को रीअरेंज करता है, जिससे मेरे सिस्टम का परफॉर्मेंस बढ़ता है। इससे होगा क्या, किसी का सवाल रहेगा तो ये है, सिस्टम का परफॉर्मेंस बढ़ाने के लिए ये चीज़ तो आपको करनी है Windows Tools के अंदर। उसके बाद ये एक और चीज़ करो, सिस्टम का परफॉर्मेंस कैसे बढ़ाए उसके लिए मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने दस या ग्यारह टिप्स बताए, वो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लेकिन ये एक डिस्क क्लीनअप यूटिलिटी है जिसकी मदद से अनवांटेड फाइल जो आपके सी ड्राइव में, जैसे आपके सी ड्राइव में अवेलेबल है टेम्पररी फाइल्स वगैरह, वो सारी फाइल्स यहाँ पे वो क्लीन कर देगा। ओके कीजिए, यहाँ पे देखिए क्लीनिंग रिपोर्ट के लिए चालू हो जाएगा। फिर आप यहाँ पे डिसाइड कर सकते हैं कि भाई कौन कौन सी फाइल क्लीन करनी है। यहाँ पे आप रिसाइकल बिन भी सिलेक्ट कर सकते हैं और सारी अनवांटेड फाइल्स यहाँ पे ओके कर दीजिए, क्लीन हो जाएगा। अभी मैं रन करके नहीं दिखा रहा हूँ, बस मैं आपको बता रहा हूँ। हम आगे के टूल्स की तरफ बढ़ेंगे, बहुत सारे टूल्स और भी बाकी गाइस, राइट। ओके, यहाँ पे इवेंट व्यूअर करके एक ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। Let's run this event viewer को मैं रन कर रहा हूँ। Let's look at here. ये इवेंट व्यूअर क्या होता है? Event viewer viewer right, okay. So ये क्या है? विंडोज लॉग यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है। अगेन सेम है कि भाई सिस्टम के अंदर क्या लॉग इन टाइम वगैरह सेम जो मैंने आपको पहले बताया था ना, यहाँ पे अगर आप आके देखोगे कंपाउंड एंड सर्विसेज के अंदर तो वैसे ही कुछ यहाँ पे इवेंट व्यूअर में काम हो रहा है। नेक्स्ट है iSCSI initiator. What is this iSCSI? ये बेसिकली एक ऐसा इनिशिएटर है जिससे आप किसी का भी स्टोरेज नेटवर्क के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं या एक्सेस के लिए आपका स्टोरेज दे सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए बताओ, ये थोड़ा सा टेक्निकल है, मतलब अभी मैं प्रैक्टिकल करके नहीं दिखाऊंगा, बट इसका यूज़ मैं आपको बता रहा हूँ ताकि आगे चलकर आप इसे गूगल पे भी सर्च करोगे तो भी आपको इसका यूज़ पता चल जाएगा, मतलब कैसे करना है पता चल जाएगा। चाहिए तो मैं इसका डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा आगे। बेसिकली क्या होता है, जैसे मैं एग्जाम्पल ले लो कि मेरा ऑफिस में एक कंप्यूटर है, राइट, और वहाँ पे स्टोरेज ड्राइव अवेलेबल है बहुत बड़ा। मैंने एक हार्ड डिस्क लगाया थाउजेंड टी बी का, थाउजेंड टी बी का बोल रहा हूँ, बड़ा ऑफिस में मेरे, राइट। तो क्योंकि वहाँ पे बहुत सारे एम्प्लॉयज़ हैं, उनका डेटा स्टोर होता है। तो अब वहाँ पे स्टोरेज मुझे पता है अवेलेबल है, मैं घर से एक्सेस करना चाहता हूँ वो स्टोरेज, राइट। तो मैं एक्सेस कर सकता हूँ यहाँ पे इस इनिशिएटर की मदद से, राइट। तो ये एक इंटरेस्टिंग टूल है विंडोज़ का, uh, तो ये ज़रूर इसके ऊपर आगे चलकर वीडियो बनाऊंगा मैं आपके लिए। फिलहाल तो इसके वीडियो नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में मत चेक करो, लेकिन इसका यूज़ मैंने आपको बताया। लोकल सिक्योरिटी पॉलिसी, यहाँ पे अगर आप डबल क्लिक करोगे तो इसमें लोकल सिक्योरिटी पॉलिसीज आ जाएगी, आपके अकाउंट पॉलिसीज, पासवर्ड पॉलिसीज, सारे लोकल पॉलिसीज, पूरी पूरी पॉलिसीज यहाँ पे मेंशन रहती है। You can go and check it out.
आ, वैसे हमें इतनी ज़रूरत नहीं पड़ती इस ऑप्शन की। ओ डी बी सी सर्वर की भी यहाँ से रन करने की हमें कोई ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि जो जो सॉफ्टवेयर ओ डी बी सी के लिए बने रहते हैं, जैसे टैली सॉफ्टवेयर में ओ डी बी सी सर्वर होता है। ओ डी बी सी होता क्या है, इसका भी एग्जाम्पल या डिटेल बता देता हूँ। ओपन डेटाबेस कनेक्टिविटी, जैसे कि टैली सॉफ्टवेयर एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जहां पे बेसिकली क्या होता है, डेटा कनेक्ट किया जाता है विंडोज़ के साथ टैली से, या कोई अलग अलग सॉफ्टवेयर के साथ कनेक्ट किया जाता है। जब वो कनेक्ट होता है तो उसे वो सर्वर यूज़ करता है। जैसे विंडोज़ के एक्सेल एप्लीकेशन से कनेक्ट करना है डेटा को, तो विंडोज़ का वो O D B C server use करता है टैली बेसिकली, याद रखिए। तो O D B C server open database connectivity, यानी कि विंडोज़ के एप्लीकेशन के साथ ओपनली आप कनेक्ट कर सकते हैं इस सर्वर के मदद से। तो टैली वालों ने क्या किया है, एक प्रोग्राम लिख दिया है जिससे क्या होता है वो एक्सेल के साथ कनेक्ट होता है। तो आपका डेटा एक्सेल का डेटा, टैली का डेटा एक्सेल में लेना है तो O D B C server use किया जाता है वहाँ पे, और उसके थ्रू वो कनेक्ट किया जाता है, राइट। एक एग्जाम्पल के लिए बताया। तो यहाँ पे थर्टी टू बिट और सिक्सटी टू बिट ये दो ओ डी बी सी सर्वर दिए। उसके बाद परफॉर्मेंस मॉनिटर में हम जाते हैं। यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे परफॉर्मेंस में आपको ये परफॉर्मेंस मॉनिटर पे क्लिक करना है। जैसे आप देखोगे अभी हमारा क्या परफॉर्मेंस चल रहा है, जैसे वो आता है ना, जैसे आपको डॉक्टर कुछ कनेक्ट करके रखता है तो आपकी हार्ट बीट वगैरह ई सी एस वगैरह चेक करते समय आता है, राइट। तो वैसे ही कुछ यहाँ पे दिखाई देता है। जैसे मैं यहाँ पे कोई एप्लीकेशन चालू करूँ, सो let's say मैं यहाँ पे एक एप्लीकेशन ओपन कर देता हूँ। यहाँ पे रन में से नहीं, एप्लीकेशन में सर्च में से यहाँ पे एप्लीकेशन की कोई फाइल ओपन करता हूँ। अभी देखिए ये नीचे जा रहा है, लेकिन जैसे मैं इस पर कुछ काम कर रहा हूँ एप्लीकेशन का, ये देखिए ग्राफ एप्लीकेशन एक रन हो रहा है। तो जैसे ये एप्लीकेशन पावर बी आई है, थोड़ा सा अभी बड़ा एप्लीकेशन मैंने रन किया, इसके अंदर एक फाइल ही मैंने ओपन कर दी डायरेक्टली। तो जैसे ही जब तक वो एप्लीकेशन की सभी फाइल लोड हो जाती है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे परफॉर्मेंस भी आप देखिए हाई पीक पे गया है, राइट, क्योंकि वो एप्लीकेशन अभी लोड हो रहा है तो परफॉर्मेंस भी यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है। तो ये एप्लीकेशन लोड हो चुका है, राइट। और ये पावर बी आई के अंदर बनाया जाता है। This is called interactive dashboard, basically interactive dashboard. यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा, सारी जगह पे चेंज होता है। तो पावर बी आई सीखना है तो आ, मुझे बता दीजिए, मैं आपको बता दूंगा। एक डिस्क्रिप्शन में लिंक दूंगा, अगर आपको पावर बी आई सीखना है तो मेरे वेबिनार रहते हैं लाइव, और उस वेबिनार के लिए आप ज्वाइन कर सकते हैं बेसिकली। ओके, डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगी, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ पे वो लाइव वेबिनार का बात छोड़ो, यहाँ पे देख लो ये परफॉर्मेंस ऊपर बढ़ गया, मैंने पावर बी आई क्लोज किया तो ये कम हो गया। सो बेसिकली ये मैं क्लोज कर देता हूँ परफॉर्मेंस इंडिकेटर। उसके बाद पावर ऑटोमेट, ये एक इंटरेस्टिंग टूल है, काफ़ी यूजफुल टूल है, और इसके ऊपर मैंने dedicated video already learn more channel पे भी बनाया है, complete technology पे भी बनाया है। तो दोनों वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। लर्न मोर पे थोड़ा सा एक्सेल से रिलेटेड बनाया है, complete technology से थोड़ा सा विंडोज़ के ऑटोमेशन से रिलेटेड बनाया है। ये ऑटोमेशन है बेसिकली, आपके बहुत सारे काम ऑटोमेटिक होंगे। कितने लोग चाहते कितने लोग चाहते मुझे कमेंट सेक्शन में लिखा कि वो लोग रिलैक्स बैठे और कंप्यूटर अपने आप काम करते रहे। तो ये यहाँ पे यहाँ पे कोई कोडिंग लिखने की जरूरत नहीं, बस कुछ चीज़ें आपको ऑटोमेशन करने के लिए ज़रूरी है, एंड ये मैंने बताया है। तो अगर आप चाहते हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिख दो यस, वाई टाइप कर दो, बस कमेंट सेक्शन में वाई टाइप कर दो, इतने मैं समझ जाऊंगा कि आप ऑटोमेशन सीखना चाहते हैं। एंड इसके लिए मैं डिस्क्रिप्शन में वीडियो दे रहा हूं आपको, ऑलरेडी मैंने ये वीडियो तैयार करके रखा है। अब मैं इसको लोड करते बैठूंगा तो टाइम जाएगा, डाउनलोडिंग अपडेट्स वगैरह।
लेकिन ऑलरेडी मैंने इसका डेडिकेटेड वीडियो बनाया जो कि आप चेक कर सकते हैं कि भाई ये ऑटोमेशन कैसे होता है। एक बार रन करो, वो ऑटोमेट काम करते रहेगा अपना। इवन वेबसाइट से डेटा अगर आप लेना चाहते हो तो पावर पावर ऑटोमेट की मदद से आप ले सकते हैं डायरेक्टली डेटा वेबसाइट से। वेब स्क्रैपिंग भी होता है यहाँ पे, राइट। वेबसाइट पे जाकर वो डेटा लेता है कोई भी ब्लॉग में से। उसके बाद प्रिंट मैनेजमेंट, नेक्स्ट जो है प्रिंट मैनेजमेंट टूल में आप प्रिंटिंग से रिलेटेड मैनेजमेंट कर सकते हैं। यहाँ पे आप ऑल प्रिंटर्स पे क्लिक कीजिए, जितने भी प्रिंटर है वो दिखाई देंगे। सपोज मेरा एच पी कनेक्टेड रहता है नॉर्मली, अभी तो मैंने उसे ऑफ रखा है इसलिए ऑफलाइन दिखाई दे रहा है। इसमें जाकर आप इसे राइट क्लिक करके पॉज प्रिंटिंग वगैरह वगैरह सारी चीज़ें, प्रिंट टेस्ट पेज भी कर सकते हैं, ओपन प्रिंटर क्यू, कितने प्रिंटिंग चालू है, राइट, आपने एक साथ प्रिंटिंग दे दी है, ओके, या उसे नेटवर्क में प्रिंटर सेट किया है, चार लोगों ने एक साथ प्रिंट दिया है, तो किसी का प्रिंट यहाँ पे जाकर भी कैंसिल किया जा सकता है। नेटवर्क में मतलब एक प्रिंटर, यू एस बी प्रिंटर भी नेटवर्क में सेट किया जा सकता है। And again I have created a dedicated video on it on it तो अगर आप वो भी देखना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक देता हूँ। सारे वीडियो को मैं क्लब करके एक लिंक बना रहा हूँ, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी आपको गाइज। सो ज़रूर चेकआउट कीजिए वो भी कि भाई एक अपना यू एस बी प्रिंटर भी हम नेटवर्क में इस्तेमाल कर सकते हैं दस प्रिंटर के साथ, तो वो कैसे करना है, मैंने हमारे ऑफिस के अंदर वैसे करके रखा है और वो मैंने प्रैक्टिकली दिखाया है उस वीडियो के अंदर। Next quick assist. Quick assist एक रिमोट डेस्कटॉप की तरह है। फिलहाल तो यहाँ पे इस विंडोज़ के साथ यहाँ पे ये काम नहीं करने वाला है, ये आप देख पा रहे हैं। इसके अलावा आप इसमें रिमोट डेस्कटॉप कनेक्शन वाला ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं, जिससे आप रिमोटली किसी का भी कंप्यूटर एक्सेस कर सकते हैं, लेकिन एक एक पर्टिकुलर लैन के अंदर। ध्यान से सुनिएगा, वैन के अंदर नहीं, वैन के अंदर अगर एक्सेस करना है, वैन मतलब वाइड एरिया नेटवर्क, लैन मतलब लोकल एरिया नेटवर्क। अब लोकल एरिया नेटवर्क होता क्या है, एक ऑफिस में दस कंप्यूटर है, उसमें से आपको किसी का भाई रिमोटली कंप्यूटर एक्सेस करना है तो आप ले सकते हैं। आप बोलोगे इसकी क्या ज़रूरत पड़ती है, इसकी ज़रूरत होती है। हार्डवेयर जो इंजीनियर होता है वो बेसिकली, सपोज एग्जांपल ले लो ना, अभी दो फ्लोर पे अलग अलग ऑफिसेस है, तो हार्डवेयर इंजीनियर नीचे के फ्लोर पे, तो वो बार बार ऊपर के फ्लोर पे नहीं जाएगा छोटे छोटे कामों के लिए। अगर उसे सारी सिस्टम में कुछ अपडेट करना है तो वो रिमोटली डेस्कटॉप लेके एक पीसी पे बैठ के सारी चीज़ें अपडेट कर सकता है। तो बेसिकली ये हार्डवेयर वाले का काम रहता है रिमोटली डेस्कटॉप कनेक्शंस वगैरह, और इसका भी डेडिकेटेड वीडियो मैंने बनाया गया, ज़रूर आप चेकआउट कीजिए, वो भी आपको मिल जाएगा कहाँ पे, डिस्क्रिप्शन में, राइट। चीज़ें ऑलरेडी एक्सप्लेन की है, इसलिए मैं बता रहा हूँ कि भाई ये सारी चीज़ें होती है। इस वीडियो को मैं इसीलिए बना रहा हूँ ताकि आपको ये आइडिया भी हो जाए कि यार ये सिस्टम के अंदर ये भी कर सकते हैं, हम किसी का भी रिमोटली भी कर सकते हैं, राइट। तो एज अ हार्डवेयर इंजीनियर काम करना है तो भैया ये तो नॉलेज आपको होना चाहिए। और एक चीज़ मैं कहना चाहूँगा कि भाई अगर आप एक साइड हसल करना चाहते हैं ना, साइड अर्निंग चाहते हैं आपकी लाइफ में कुछ भी, तो ये एक बेस्ट जरिया है। मतलब आप कंप्यूटर रिपेयरिंग सीख जाते हो ना, तो विंडोज़ इंस्टॉलेशन या S M P S change करना या फिर रैम बदलना, रैम क्लीन करना, इनके पाँच सौ से हज़ार रुपये आप घर बैठे बैठे चार्ज कर सकते हैं, राइट। तो एक बोलते हैं ना, एक फ्रीलांसर अर्निंग आप स्टार्ट कर सकते हैं अगर आप कंप्यूटर रिपेयर करना चाहते हो तो। और इसके लिए करना क्या है, आप डिस्क्रिप्शन में मेरे एप्लीकेशन की लिंक आपको मिलेगी, जहाँ पे कंप्यूटर हार्डवेयर का विथ सर्टिफिकेट कोर्स आपको मिलने वाला है, जो आप घर बैठे बैठे सीख सकते हैं। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो डिस्क्रिप्शन में जाइए, आप स्किल कोर्स एप्लीकेशन पे बहुत ही कम फीस में कोर्स आप परचेस कर लीजिए। जितने का आप कोर्स कर रहे हो ना, मतलब जो कोर्स की फीस रहेगी वो तो आप कभी का एक पहले ही क्लाइंट से अर्निंग कर लोगे। क्योंकि मैं जब ऑफलाइन क्लासेस में पढ़ाता था स्टूडेंट्स को पहले, अभी तो मैं ऑनलाइन ही सिस्टम पे हूँ, लेकिन ऑनलाइन के पहले ऑफलाइन में मैं जब पढ़ाता था तो स्टूडेंट्स को मैं बोलता था अभी आपने हार्डवेयर मेरे से सीखा, तब वो पंद्रह से बीस हज़ार मेरी फीस रहती थी। तो हार्डवेयर उन्होंने मेरे पास सीख लिया, तो मैं उनको बोलता था कि भाई अभी सीख लिया ना, दो महीने हो गया ना, एक महीना हो गया ना, तो एक काम करो, अभी एक काम करो, डायरेक्टली आपके व्हाट्सअप स्टेटस को रखो कि भाई I am a computer doctor. तो लिटरली उनकी अर्निंग स्टार्ट हो जाती थी। आजू बाजू में सब जगह पे कंप्यूटर है आजकल, और किसी ना किसी का कंप्यूटर बंद होता ही है, राइट। कुछ ना कुछ एरर होता ही है, लैपटॉप में एरर है, कंप्यूटर में एरर है, विंडोज़ का एरर है, हार्ड डिस्क का एरर है, तो वो सारे एरर्स आप सॉल्व कर पाओगे क्योंकि वहाँ पे मैंने प्रैक्टिकली चीज़ें कंप्यूटर खोल खाल के बताया, दिखाया है मैंने सारी चीज़ें। तो ज़रूर जाकर चेकआउट करो, राइट। सर्टिफिकेट के साथ कोर्स अगर आप सिस्टमेटिक वे से सीखना चाहते हो तो चेकआउट करो। बस इतना ही कहना चाहूँगा। एक साइड अर्निंग करना चाहते हो तो आपके लिए मैंने बहुत ही कम फीस में कोर्स रखा है। एप्लीकेशन का नाम है स्किल कोर्स, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फिलहाल यहाँ पे देख लीजिए। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा रिसोर्स मॉनिटर। रिसोर्स मॉनिटर पे मैं डबल क्लिक कर रहा हूँ। Now what I will get here, मुझे मिलेगा कि कौन कौन से रिसोर्सेज क्या रन हो रहे हैं, सी पी यू कितना यूज हो रहा है, नेटवर्क, मेमोरी कितनी यूज हो रही है, सारी चीज़ें यहाँ पे मुझे पता करेगा। बहुत सारी बार क्या होता है कि हम सिस्टम पे बहुत सारे एप्लीकेशन टैब्स ओपन करके रखते हैं, तो उससे पता चलता है आ, मतलब हमारा सिस्टम यहाँ पे लैग करने लगता है, कभी कभी हैंग ही हो जाता है, तो उससे ये पता नहीं चलता ये क्यों हो रहा है। तो हम यहाँ पे जाकर पता कर सकते हैं यार रैम ज़्यादा यूज़ हो रही है या सी पी यू ज़्यादा यूज़ हो रहा है, हो क्या रहा है बेसिकली, राइट। डिस्क ज़्यादा यूज़ हो रही है, तो वहाँ पे आपको पता चल जाता है नेटवर्क कैसे यूज़ हो रहा है, क्या यूज़ हो रहा है, right. So you can go through it. Like network में जब सिस्टम रहता है तो नेटवर्क ज़्यादा यूज़ हो रहा है तो यहाँ पे पता चलता है। So go and check it out, resource monitor guys. उसके बाद रन है जो कि मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। डबल क्लिक करेंगे तो ये रन हो जाएगा, रन कमांड आता है नीचे, एवरीबॉडी नोज that. आगे सर्विसेज है, जितनी सर्विसेज यहाँ पे रन हो रही है उनका नाम आता है। अगर आपको लगता है कोई सर्विसेज आपको ज़रूरी नहीं है, टेम्पररी बंद करनी है, तो उसके ऊपर जाकर आप उसे राइट क्लिक करके डिसेबल, इनेबल, स्टार्ट ऑफ कर सकते हैं, राइट। कोई रन नहीं हो रही तो उसे जाकर स्टार्ट कर सकते हैं। सर्विसेज यहाँ पे रहती है, बहुत सारे एप्लीकेशन की सर्विसेज है। स्टेप्स रिकॉर्डर नेक्स्ट जो ऑप्शन है या टूल्स है वो काम की चीज़ है, इसे रन कीजिए। जैसे आपको लगता है यार मेरे सिस्टम में कुछ एरर है तो मुझे कुछ स्टेप बाय स्टेप स्क्रीनशॉट भेजने किसी को हेल्प लेने के लिए, तो यहाँ पे स्टार्ट बटन पे आप क्लिक करो। जैसे आप स्टार्ट बटन पे क्लिक करोगे, इसके बाद मैं यहाँ पे विंडोज़ पे जा रहा हूँ। ध्यान से देखिए, वीडियो रिकॉर्ड नहीं हो रहा है, स्टेप्स रिकॉर्ड होते हैं स्क्रीनशॉट के जरिए। तो मैं यहाँ पे विंडोज़ पे क्लिक करता हूँ। विंडोज़ पे जाकर मैं यहाँ पे let's say मैं माइक्रोसॉफ्ट एज ओपन करता हूँ। माइक्रोसॉफ्ट एज ओपन किया मैंने, उसके बाद क्लोज किया। Now stop and review, stop and review पे मैं क्लिक करूंगा। ये देखिए यहाँ पे नीचे स्क्रॉल कीजिए, ये देखिए पहला स्टेप्स यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है क्या कर रहा हूँ मैं। दूसरा स्टेप्स यहाँ पे देखिए विंडोज़ पे क्लिक किया था, ये देखिए माइक्रोसॉफ्ट एज पे मैंने क्लिक किया। सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे रिकॉर्ड होती है। जितनी भी चीज़ें मैं करता हूँ स्क्रीनशॉट उसके लिए जाते हैं और यहाँ पे उस स्क्रीनशॉट का टाइमिंग वगैरह आता है। Now you can save it and share it with anyone. तो आपको किसी से हेल्प लेनी है, कुछ एरर आ रहा है तो you can take easily screenshot of step by step. ये एक काम का यूटिलिटी है, काम का टूल है, यूटिलिटी बोल सकते हैं। ओके, नेक्स्ट है सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन।
सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन में डबल क्लिक कीजिए। नाउ आपका कौन सा विंडोज़ रन हो रहा है, यहाँ पे बूट में क्लिक कीजिए, आपको बूट विंडोज़ दिखाई दे रहा है, आपका करंट विंडोज़। बहुत बार क्या होता है कि हमारे सिस्टम में दो दो विंडोज़ इंस्टॉल होते हैं, तो उस टाइम पे कौन से विंडोज़ को ऊपर रखना है ये यहाँ पे जाकर पता चलता है। करंट ओएस को आप यहाँ से सेट कर सकते हैं, राइट। तो ये एक चीज़ है इंपॉर्टेंट, आपको पता होनी चाहिए। उसके बाद नॉर्मल स्टार्टअप यहाँ पे हमेशा रहना है। अगर आपको दूसरा कुछ डायग्नोस्ट करना है, आपके विंडोज़ में लोड नहीं हो रहा है, तो यहाँ पे जाकर आप विंडोज़ को डायग्नोस्ट कर सकते हैं। कुछ चीज़ें सर्विसेज दी है, स्टार्टअप एप्लीकेशन यहाँ से आप ओपन कर सकते हैं। इसके ऊपर भी अलग सा वीडियो मैंने बनाया, यहाँ पे जाकर देखो। ये एप्लीकेशन है जो मैंने कुछ डिसेबल करके रखे कि भाई ये स्टार्टअप होते ही चालू होते थे, मतलब विंडोज स्टार्ट होती ही, तो इन्हें इनेबल करना है तो आप इनेबल कर सकते हैं, डिसेबल करते हैं। यहाँ पे फिलहाल ये मैं क्लोज कर देता हूँ, कैंसिल, इसकी ज़रूरत नहीं। यहाँ पे टूल्स भी दिए है, कौन कौन से टूल्स हमारे विंडोज़ के अवेलेबल है वो सारे। तो ये विंडोज़ का एक बूटिंग सिस्टम का इंफॉर्मेशन आपको मिल जाता है कि विंडोज़ कौन सा इंस्टॉल वगैरह है। दो विंडोज़ इंस्टॉल होते हैं, दो ही दिखाई देते हैं, और दोनों में से कौन सा करंट सेट करना है वो भी आता है वहाँ पे। विंडोज़ टेन और इलेवन एक ही सिस्टम में हो सकते हैं, वो हम रख सकते हैं। ओके, उसके ऊपर भी अलग सा मैंने अपने हार्डवेयर कोर्स में एक्सप्लेन किया ऑलरेडी। सिस्टम इंफॉर्मेशन, हमारे सिस्टम की पूरी जानकारी अगर जानना चाहते हैं आप या मैं, जो भी जानना चाहते हैं, वो डबल क्लिक कीजिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं विंडोज़ का ओएस नेम रहेगा, वर्जन रहेगा, बट यहाँ पे विंडोज़ का प्रोसेसर वगैरह सारी चीज़ें यहाँ पे आपको दिखाई दे रही है। कितना जीबी कैसे फिजिकल मेमोरी है, क्या है, सब कुछ सब कुछ विंडोज़ की पूरी इंफॉर्मेशन यहाँ आपको आपको मिलने वाली है एक जगह पे। हार्डवेयर रिसोर्सेस है, कंपोनेंट्स है, सॉफ्टवेयर इन्वायरमेंट है। अगर मैं सॉफ्टवेयर इन्वायरमेंट पे जाऊँगा तो वहाँ पे सारी डिटेल्स आपको मिल जाएगी। ये देखिए सिस्टम ड्राइव, सिस्टम ड्राइवर्स मिलेंगे, इन्वायरमेंट वेरिएबल्स मिलेंगे, प्रिंट जॉब्स मिलेगा, ढेर सारे कंपोनेंट्स की इंफॉर्मेशन आपको एक जगह पे मिल जाती है, राइट। तो मेमोरी की इंफॉर्मेशन अलग से चाहिए या फिर आपको शेयरिंग वाली इंफॉर्मेशन चाहिए, जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए जाकर आप सिस्टम इंफॉर्मेशन चेक करो, एक जगह पे सारी सारी इंफॉर्मेशन मिलेगी। आपका रैम कौन सा है, आपका सी पी यू कौन सा है, everything you will come to know guys. Next है टास्क मैनेजर। टास्क मैनेजर तो ऑलरेडी आता है, कंट्रोल शिफ्ट अल्ट डिलीट अगर आप प्रेस करते हो तो ये आ जाता है, जिसमें कितने टास्क चालू है, मेरे बहुत सारे एप्लीकेशन चालू है, जैसे ये रिकॉर्डर सॉफ्टवेयर चालू है या फिर और अलग अलग प्रोसेसिंग चालू है, तो इनको मैं यहाँ से क्लोज कर सकता हूँ। जैसे गूगल क्रोम कुछ काम का नहीं मुझे, अभी राइट क्लिक करो और एंड टास्क करो। कोई एप्लीकेशन हैंग हो गया तो आप टास्क मैनेजर से क्लोज करते हो और टास्क मैनेजर यहाँ से ओपन किया जाता है। टास्क स्केड्यूलर, कोई टास्क आपको स्केड्यूल करके रखना है, इसकी अभी तो ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती पावर ऑटोमेट वगैरह आने की वजह से, तो यहाँ पे आप क्रिएट टास्क करके आप विंडोज़ के साथ स्टार्ट होना चाहिए, राइट, लॉग ऑन होने के बाद तो वो टास्क यहाँ पे ट्रिगर कर सकते हैं। इसके ऊपर अलग सा मैं डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा, but not required right now, task scheduler यहाँ पे। उसके बाद Windows Defender firewall with advance security, basically यहाँ पे बताता है कि भाई विंडोज़ डिफेंडर आपका ऑन है या नहीं हो, सारी चीज़ें बताता है, राइट। ये ऑन है, दिखाई दे रहा है, नहीं है ऑन तो आपको इसे ऑन करना होगा। अब ये विंडोज़ डिफेंडर क्या होता है, ये एक प्री इंस्टॉल एंटीवायरस है विंडोज़ की तरफ से, इसलिए आपको कोई एंटीवायरस डालने की ज़रूरत नहीं है। मैं रिकमेंड नहीं करता हूँ आजकल, मैंने खुद नहीं डाला है। मैं विंडोज़ यहाँ पे डिफेंडर यूज़ करता हूँ। जैसे ही मैं यहाँ पे विंडोज़ फायरवॉल डालूंगा, ये देखिए नीचे आपको विंडोज़ डिफेंडर फायरवॉल दिखाई देता है और यहाँ पे मेरा ये ऑन है, ग्रीन टिक है, ग्रीन टिक है मतलब मैं यहाँ पे सेफ हूँ, ग्रीन, राइट। तो इसलिए इसे ऑन रखना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे टर्न ऑन करके आप ये कर सकते हैं। मेरा ऑन एंड ऑफ ऑप्शन यहाँ पे मिलता है, यहाँ पे मैंने सारे ऑन रखे जो कि आप देख सकते हैं, जिससे आपका क्या होता है कि भाई जो वायरस आ रहा है उसे रोकने का काम यहाँ पे विंडोज़ डिफेंडर जल्दी कर लेता है। सो विंडोज़ डिफेंडर ज़रूरी है और विंडोज़ डिफेंडर रहता ही है विंडोज़ इलेवन टेन में, और आपका पुराना विंडोज़ है तो आप एंटीवायरस डाल लीजिएगा, राइट। पहले मैं बता देता हूँ। विंडोज़ फैक्स एंड स्कैन की इतनी ज़रूरत नहीं पड़ती। जब स्कैनर जब आप इंस्टॉल करते हो तो अलग सा स्कैन का एक फीचर मिल जाता है उसके साथ, मतलब एच पी स्कैनर डालते हो तो एच पी स्कैनर का एप्लीकेशन मिल जाता है। तो यहाँ पे जाकर न्यू स्कैन करो, या फैक्स तो अभी पुराना हो गया, तो ये इसकी ज़्यादा ज़रूरत नहीं, मैं पहले बता देता हूँ। विंडोज़ मीडिया प्लेयर की भी ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है क्योंकि लोग V L C media player use करते हैं, बट नहीं है तो यहाँ पे जाकर आप अपने वीडियोज़ वगैरह प्ले कर सकते हैं मीडिया प्लेयर में जाकर, राइट। म्यूज़िक वगैरह वगैरह रख सकते हैं। विंडोज़ ने एक प्लेयर दिया है कि भाई आपके पास कोई प्लेयर नहीं है तो मीडिया प्लेयर यहाँ से ऑन कर सकते हैं। उसके बाद Windows memory diagnostic. Windows memory diagnostic मतलब विंडोज़ की मेमोरी को यहाँ पे वो चेक करेगा। जैसे आप अपने आप को डायग्नोस्ट करते वैसे यहाँ पे है, राइट। तो यहाँ पे डायग्नोस्ट करना है तो रिस्टार्ट करो यहाँ पे, या फिर कंप्यूटर रिस्टार्ट होने के बाद check problems the next time I start my computer, तो तभी वो प्रॉब्लम चेक करेगा। मेमोरी में कुछ प्रॉब्लम है तो आपको बताएगा। तो भैया जैसे आप बीमार होने के पहले ब्लड टेस्ट वगैरह कर लेते ना, वैसे कुछ यहाँ पे है, राइट। आप अपने मेमोरी को पहले डायग्नोस्ट कर लो। विंडोज़ पावर शेल यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, मैं इसे रन करता हूँ। पावर शेल जैसे हमने कमांड प्रॉम्प्ट देखा था वैसे ये पावर शेल है। यहाँ पे जाकर सेम कमांड आप डाल सकते हैं, shut down minus S space minus T space, उसके बाद सिक्स हंड्रेड एंटर करो, वही टाइम वही सब कुछ आ जाएगा। ये देखिए Windows will shut down in ten minutes, close. Okay, now I will do one thing, shut down minus A डाल देता हूँ, shut down space minus A, now it will be cancel, cancel हो जाएगा, वो पॉपअप नहीं आ रहा है। ओके, ये दो विंडोज़ है, एटी सिक्स के लिए अलग, थर्टी टू बिट के लिए अलग, ये सिक्सटी फोर बिट के लिए। उसके बाद यहाँ पे पावर शेल I S C है and that is also not required for us. Now यहाँ पे एक वर्ड पैड है। तो ये नीचे के जो टूल्स है लास्ट में इतने ज़्यादा यूजफुल नहीं। यूजफुल क्या है इसमें? कंप्यूटर मैनेजमेंट आपको आना चाहिए, इसमें आपको आना चाहिए कंट्रोल पैनल, इसमें रिमोट डेस्कटॉप कनेक्शन के बारे में आपको आइडिया होना चाहिए, इसमें आपको defragment and disk cleanup utilities पता होनी चाहिए, और ये कुछ कंपाउंडेंट्स है, कमांड प्रॉम्प्ट भी आपको आनी चाहिए, और इनके ऊपर डेडिकेटेड वीडियोस ऑलरेडी मैंने बनाए जो कि आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। एक इंफॉर्मेशन वाला वीडियो था जिसमें मैंने बताया कि भाई कौन कौन सी चीज़ों के बारे में आपको ज़्यादा नॉलेज होना चाहिए। यहाँ पे एक और चीज़ रहेगी हमारी, रिकवरी ड्राइव रह गया है और रजिस्टर एडिटर रह गया, मतलब दो चीज़ें रह गई, सॉरी, क्योंकि हमने क्विक असिस्ट के बाद डायरेक्टली रिमोट पे जंप किया था, इसलिए रिकवरी ड्राइव को भी लेना ज़रूरी है, मुझे अभी याद आया। तो रिकवरी ड्राइव को मैं यस करता हूँ। यहाँ पे आप रिकवरी ड्राइव को नेक्स्ट करेंगे तो आपको एक सपोज आप एक कोई भी यू एस बी ड्राइव यहाँ पे लगा दो, उसे वो डिटेक्ट कर लेगा और आप उसमें अपने विंडोज़ का रिकवरी सेट कर सकते हैं।
लेकिन उसके लिए विंडोज़ के जो साइज़ है फाइल्स की उसके हिसाब से वो ड्राइव रहना चाहिए। अब ये रिकवरी सेट करने का बेनिफिट क्या होता है, इनकेस विंडोज़ अगर करप्ट हो जाता है तो आप अपना पेन ड्राइव लगा के रिकवर कर सकते हैं। पेन ड्राइव में अगर आप रोड रखते हो, सिक्सटी फोर जी बी का पेन ड्राइव यूज़ करते हो, थर्टी टू जी बी का है, विंडोज़ की फाइल के ऊपर जितना है विंडोज़ की फाइल अवेलेबल, तो वो रिकवरी ड्राइव आप बना के रख सकते हैं। ओके, उसके अलावा यहाँ पे रजिस्ट्री एडिटर है जिसके ऊपर डबल क्लिक कीजिए। रजिस्ट्री एडिटर में मैं ऐसा कहता हूँ, यहाँ पे बेसिकली एक इस तरह का ऑप्शन रहता है जहाँ पे आपको क्या करना है, रजिस्टर एडिटर में जाकर अपनी लोकल मशीन्स की सेटिंग्स आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे हार्डवेयर सेटिंग्स में अवेलेबल है, यहाँ पे यू एस बी सेटिंग है। कभी कभी क्या होता है हमारा पेन ड्राइव लगाते ही चलता नहीं है, तो उसकी भी सेटिंग्स यहाँ पे जाकर आप बदल सकते हैं डिवाइसेस की वगैरह। तो वो आ, उसका भी डेडिकेटेड वीडियो मैंने बनाया कि भाई अगर आपका पेन ड्राइव नहीं चल रहा है तो उसका जाकर कैसे चेंज कर सकते हैं, राइट। आ, मतलब उसका U E F I code change करना रहता है, जीरो टू वन करना रहता है, वो मैंने उस वीडियो में बताया। सो बेसिकली ये सारी चीज़ें मैंने अलग अलग वीडियो में मैंने एक्सप्लेन की है और ये वीडियो में मैं इतना बताना चाहूँगा कि वीडियो अच्छा लगा है तो भैया लाइक कर दो। मैंने बस ओवरऑल आपको और टूल्स बता दिए। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करो, शेयर करो और ऐसे वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ना। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखो, सीखते रहो, सिखाते रहो। Bye bye.